नमस्कार बच्चों, मेहता डिजिटल क्लास में आपका स्वागत है। हम सेमुसी नाम की जो आपकी पाठ्य पुस्तिका है उसको पढ़ रहे थे। उसमें हमने गोदोहनम नामक पाठ पढ़ रहा पढ़ रहे थे, जिसमें हमने चार दृश्य पढ़ लिए थे। पांचवा दृश्य आज चलने वाला है। चार दृश्यों में हमने देखा था कि चंदन और मल्लिका दोनों पति पत्नी हैं। मल्लिका विश्वनाथ के दर्शन के लिए जाना चाहती है अपनी सहेलियों के साथ और अपने पति के ऊपर पूरा भार छोड़ के जाती है, घर का ध्यान रखना, गाय को दोहने का। उसको जाने के बाद दूध 30 लीटर दूध का ऑफर आता है उसके पास, लेकिन वो विचार करता है कि अगर मैं निकाल करके दूध को स्टोरेज करूंगा, रखूंगा, इकट्ठा रखूंगा तो दूध खराब हो जाएगा, इसलिए मैं क्या करता हूँ, इस गाय का महीने के अंत में ही दूध निकालते हूँ निकालता हूँ ताकि बहुत सारा दूध इकट्ठा हो जाए। कुछ दिनों बाद उसकी पत्नी आ जाती है, सात दिन बाद में। तो दोनों मिलकर के विचार करते हैं कि इस दूध को रखने के लिए जो पात्र है हमें वो भी लाना चाहिए। तो दोनों कुम्हार के पास जाते हैं और वहाँ से पात्र लाते हैं और आकर के गाय की सेवा में लग जाते हैं। विभिन्न प्रकार के उसको जैसे गुड़ देना, चारा डालना, ठीक है, उसकी सींगों के ऊपर तेल मलना, दीपक जलाना इत्यादि वो कार्य करते हैं। अब पांचवें दृश्य में क्या होता है वो हम देखते हैं। मासांतरम संध्या कालः एकत्र रिक्ता नूतन घटा सन्ति दुग्ध क्रेतारः अन्य च ग्रामवासिनः अपरत्र आशिनः। मासांतरम महीने के अंत में, संध्या काल है, संध्या काल में शाम के समय, एकत्र रिक्ता नूतन घटा संति, एकत्रित किए हुए जो रिक्त दूध के इकट्ठा करने के लिए जो घट घड़े हैं वो हैं, दुग्ध क्रेतार अन्य च, दूध खरीदने वाले और अन्य ग्रामवासी, अन्य ग्रामवासी अपरत्र दूर आशिना बैठे हुए हैं। तो शाम का समय है, खाली पात्र रखे हुए हैं और दूध खरीदने वाले और कुछ ग्रामीण ग्रामवासी वहां बैठे हुए हैं दूर। चंदना चंदन धेनुं प्रणम्य मंगलाचरणं विधाय मल्लिकाम आहयति मल्लिके सत्वरम आगच्छ। मल्लिका आयामि नाथ दोहनम आरभस्त्वावत। चंदना यदा धेनो समीपं गत्वा दोग्धुमिच्छति तदा धेनु पृष्ठपादेन प्रहरति चंदनश्च पात्रेण सह पतति। नंदिनी दुग्धम देहि किम जातम ते। अब देखो, चंदन धेनुम प्रणम्य गाय को प्रणाम करता है, मंगलाचरण विधाय और मंगलाचरण करता है उसका, उसके तिलक वगैरह करता है जो भी है। मल्लिकाम आहयति, मल्लिका को आवाज देता है, बुलाता है, मल्लिके मल्लिका सत्वरम आगच्छ, शीघ्र आओ।
मल्लिका आयामी नाथ, आती हूँ स्वामी, दोहनम आरभस्व तावत। दोहना आप आरंभ कीजिए, तब तक आप क्या कीजिए, गाय को दोहना, दूध निकालना प्रारंभ कीजिए। तो इसके बाद में क्या होता है, चंदन यदा धेनो समीपम गत्वा, यदा यानी जब, धेनो समीपम गत्वा गाय के पास में जाता है, दुग्धम इच्छति और दूध दोहने की इच्छा करता है, तदा तब धेनु पृष्ठपादेन प्रहरति, जो गाय है वो पीछे वाले पैर से उसके ऊपर प्रहार करती है, पृष्ठपादेन पीछे वाले पैर से, प्रहरति प्रहार करती है। चंदनश्च पात्रेण सह पतति, चंदन पात्र के सहित गिर जाता है, पात्रेण से पति पात्र के सहित गिर जाता है। नंदिनी दुग्धम देहि किम जातम ते, नंदिनी दूध देओ, किम जातम ते तुम्हें क्या हो गया है, अरे तुम्हें क्या हो गया है, तुम दूध देओ, ऐसा वो उस गाय से कहता है। पुनः प्रयासम करोति और दोबारा प्रयास करता है। नंदिनी च पुनः पुनः पाद प्रहारेण ताड़ित्वा चंदनम रक्तरंजितम करोति। हा हतोस्मि चित्कारम कुर्वन् सर्वे आश्रय चित्कारम कुर्वन् पतति, सर्वे आश्रयण चंदनम अन्यो च पश्यन्ति। अब देखो पुनः प्रयासम करोति, पुनः दोबारा प्रयास करता है। नंदिनी च पुनः पुनः और नंदिनी भी बार बार पाद प्रहारिणी ने पैर के प्रहार से ताड़ित्वा मारती है, चंदनम रक्त रंजितम करोति और चंदन को रक्त रंजित कर देती है, अर्थात उसके जगह जगह लगने से खून निकल आता है और वो रक्त रंजित हो जाता है। हा अरे हतोस्मी मारा गया मैं, मर गया मैं, मारा गया मैं। चित्कारम कुर्वन कुर्वन पतति, चित्कार करते हुए गिर जाता है। सर्वे आश्रयण चंदनम अन्योच पश्यन्ति, सर्वे सभी आश्रयण आश्रय से चंदनम यानी चंदन को, अन्योनम च और एक दूसरे को पश्यन्ति देखते हैं। यानी वो क्या करते हैं, जब वो गाय ऐसा करती है तो वो सब चंदन को और एक दूसरे की तरफ देखते हैं कि ये क्या हो गया है ऐसा। अब आगे देखिए, मल्लिका चित्कारम श्रुत्वा झटिति प्रविश्य, चित्कार सुन चित्रा चित्कारम श्रुत्वा झटिति प्रविश्य नाथ किम जातम कथम त्वं रक्तरंजितः। चंदन धेनु दोग्धुम अनुमतिम एव न ददाति, दोहन प्रक्रियाम आरभमाण है एव ताड़यति माम। अब देखो मल्लिका कहती है चित्कारम श्रुत्वा, चित्कार सुन करके, चिल्लाने की चीखने की आवाज सुन करके झटिति प्रवेश, झट से प्रवेश करती है। नाथ स्वामी किम जातम क्या हुआ, कथम त्वम रक्त रंजित है, और तुम कैसे रक्त रंजित हो गए हो, कैसे खून से लथपथ हो गए हो। चंदना चंदन धेनु दोग्धुम अनुमतिम एव न ददाति, धेनु दूध देने की अनुमति ही न ददाति, नहीं दे रही है। यानी धेनु दोग्धुम अनुमतिम, गाय दूध देने की अनुमति एव ही न ददाति, नहीं देती है। दोहन प्रक्रिया आरंभमाण, दोहन की प्रक्रिया प्रारंभ करते ही ताड़यति माम, मुझको मारती है, प्रहार करती है मेरे ऊपर। मल्लिका धेनुम स्नेहेन वात्सल्येन च अकार्य दोग्धुम प्रेयते, किंतु धेनु दुग्धहीना एव इति अवगच्छति। मल्लिका धेनुम स्नेहेन, मल्लिका धेनु को स्नेह से और वात्सल्य से प्रेम से च अकार्यम करते हुए दोग्धुम प्रयतते, दूध प्राप्त करने का प्रयास करती है। किंतु परंतु धेनु दुग्धहीना एव इति अवगच्छति, कि धेनु जो गाय है वो दूध से विहीन है, ऐसा वो जान जाती है कि गाय के पास दूध है ही नहीं, ऐसा वो जान जाती है। मल्लिका चंदनम प्रति नाथ अत्युनुचितम कृतम आवाभ्याम यत्। मास पर्यंतम धेनो दोहनम कृतम सा पीड़म अनुभवती अतः एव ताड़यति। चंदन देवी मया अपि ज्ञातम यत् अस्माभिः सर्वथा अनुचितं कृतं यत् पूर्णमास पर्यंतम दोहनम न कृतम अतएव दुग्धम शुष्कम जातम सत्यमेव उक्तम। अब देखो चंद मल्लिका चंदनम प्रति चंदन के लिए नाथ स्वामी अत्यनुचितम कृतम आवाभ्याम यत्। अत्यनुचितम अत्यधिक अनुचित कृतम किया गया है आवाभ्याम हमारे द्वारा। यत कि मास पर्यंतम धेनो दोहनम कृतम, कि मास बाद में, मास पर्यंत यानी पूरे महीने बाद में धेनु यानी गाय को दोहनम कृतम धो रहे हैं, दूध निकाल रहे हैं। सा पीड़म अनुभवती, वह पीड़ा का अनुभव कर रही है, अतएव ताड़यति, इसलिए वो हमें मार रही है, हमारे ऊपर प्रहार कर रही है। कि मल्लिका क्या करे कि स्वामी हमने बहुत ही गलत किया है इस गाय के साथ, जो पूरे महीने दूध नहीं निकाल करके अंत में एक महीने बाद दूध निकालने का प्रयास कर रहे हैं, इसलिए वो पीड़ा का अनुभव कर रही है और हमें मार रही है। चंदन कहता है देवी मया भी ज्ञातम यत्, मुझे भी ये ज्ञात हो गया है, जान चुका हूं, अस्माभि सर्वथा अनुचितमेव कृतम यत्, कि हमारे द्वारा ये सर्वथा अनुचित किया गया है। पूर्ण मास पर्यंतम दोहनम न कृतम, पूरे मास बीतने पर, पूरा महीना बीतने पर हमें न कृतम दोहनम न कृतम, दूध को नहीं धोना चाहिए। अतः एव दुग्धम सूक्ष्म जातम, कि पूर्ण मास पर्यंतम दोहनम न कृतम, कि पूरे मास पर्यंत तक हमने दूध नहीं दुहा, इसलिए दुग्धम शुष्कम जातम, इसलिए दूध सूख चुका है। सत्य में उक्तम, सत्य रूप से कहा गया है कि कार्यम अद्यतनीयम यत तद्धेव विधीयताम विपरीते गतिर्यस्य सः कष्टम लभते ध्रुवम। कार्यम अद्यतनीयम यत तद्धेव विधीयताम विपरीते गतिर्यस्य स कष्टम लभते ध्रुवम। अब देखो क्या कहा गया सत्य कि यत अद्यतनीयम कार्यम तत् अध्येव विधीयताम यस्य गति विपरीते स ध्रुवम कष्टम लभते। अर्थात कार्यम अद्यतनीयम यतः तद्धेव विधीयताम विपरीते गतिर्यस्य स कष्टम लभते ध्रुवम। यत अद्यतनीयम कार्यम, अद्यतनीयम यानी वर्तमान का, यत की जब अद्यतनीयम कार्यम तत् अध्येव विधीयमान, वर्तमान का यानी अभी का जो कार्य है उसको अध्येव विधीयताम अभी करना चाहिए, यानी जिस वक्त कार्य को करना होता है उसको उसी वक्त करना चाहिए। यस्य गति विपरीते स ध्रुवम कष्टम लभते। यस्य यानी जो, गति विपरीते इस गति से विपरीत कार्य करते हैं, जो व्यक्ति इस गति से विपरीत कार्य करते हैं अर्थात समय के ऊपर कार्य नहीं करते हैं, स ध्रुवम कष्टम लभते, ध्रुवो निश्चित रूप से, ध्रुवम का मतलब क्या हो गया, निश्चित रूप से कष्टम लभते, कष्ट को प्राप्त करते हैं। एक बार पुनः इसका देखिए कि यत कार्य अद्यतनीयम, यत अद्यतनीयम कार्यम तत् अध्येवः विधीयताम, यानी यत जब अद्यतनीयम कार्यम यत, जो कार्य वर्तमान का अभी का करने वाला है उसको अभी कर लेना चाहिए। और यस्य गतिर, जिससे गति विपरीते स ध्रुवम कष्टम लभते, और जो व्यक्ति इस गति से यानी इस से विपरीत कार्य करते हैं कि अभी का कार्य अभी नहीं करते हैं, बाद में करने की चेष्टा करते हैं, वो ध्रुवम या निश्चित प्रकार से कष्ट को प्राप्त करते हैं। अब देखिए मल्लिका कह रही है, आम भरत हाँ स्वामी, सत्यम एव सत्य है ये, मयापि पठितम यत, मेरे द्वारा भी पढ़ा गया है कि सुविचार्यम विधातव्यम कार्यम कल्याण कांक्षिणाम यह करोत्य विचार्य तत् स विषदति मानवः। सुविचार्य विधातव्यम कार्यम कल्याण कांक्षिणा कांक्षिणः यह करोत्य विचार्य तत् स विषदति मानवः। अर्थात कल्याण कंकिणः कार्यम सुविचार्य विधीयताम, यह मानवः एतत् अविचार्यं करोति स विषादति। कल्याण कंक्षिणा यानी कल्याण रूपी जो कार्य है उसको सुविचार्य अच्छी प्रकार से विचार करके विधातव्यम करना चाहिए। अर्थात जो कल्याण रूपी कार्य है, अच्छा कार्य है, उसको अच्छी प्रकार से सही प्रकार से विचार करके करना चाहिए। यह मानव है जो मनुष्य, यह मानव है जो मनुष्य एतत् विपरीतम, इससे विपरीत कार्य करते हैं, यानी बिना विचारे जो कार्य करते हैं, स वे विषदति यानी दुख को प्राप्त करते हैं। यानी जो कल्याण रूपी कार्य है, कल्याण रूपी जो कार्य है उसको अच्छी तरह सोच विचार के करना चाहिए। और जो व्यक्ति इससे विपरीत कार्य करते हैं अर्थात बिना विचारे जो कार्य करते हैं वे हमेशा दुख को प्राप्त करते हैं, अर्थात वे हमेशा दुख प्राप्त करते हैं।
अब देखिए, किंतु प्रत्यक्षतया अद्य एव अनुभूतम एतत्। किंतु परंतु प्रत्यक्ष रूप में ऐसा होता है, ये आज ही हमने अनुभव किया है, आज ही हमको मालूम चला है कि हमें जो कार्य एक महीने पहले से प्रारंभ रखना चाहिए था उसको हम एक महीने बाद में कार्य करने जा रहे हैं। गाय का दूध एक महीने बाद में दोहना चाहते हैं, तो ऐसा हमारे को दुख प्रतीत हो रहा है, हमारे को दुख प्राप्त हो रहा है। अब देखिए आगे, सर्वे सभी, दिनस्य कार्यम तस्मिन्नेव दिने कर्तव्यम, यह एवं न करोति स कष्टम लभते ध्रुवम। सभी कहते हैं कि दिनस्य कार्य, दिन का कार्य, तस्मिन्नेव दिने कर्तव्यम, उसी दिन करना चाहिए कि जिस दिन का कार्य है उसको उसी दिन करना चाहिए। यह एवं न करोति, जो ऐसा नहीं करते हैं, स कष्टम लभते ध्रुवम, वो निश्चित रूप से कष्ट को प्राप्त करते हैं, कष्ट प्राप्त करते हैं। जवनिका पततम, जवनिका का मतलब होता है पर्दा, पत्तम गिरता है। सर्वे मिलित्वा गायन्ति, सभी मिलकर के गाते हैं। आदान प्रदानस्य, आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणः क्षिप्रमणिक्रियमाणस्य कालः पिबति तद्रसम्। आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणः क्षिप्रमणिक्रियमाणस्य कालः पिबति तद्रसम्। अब देखिए, क्षिप्रम अक्रियमाणस्य आदान प्रदानस्य कर्तव्यम च कर्मणः तद्रसम कालः पिबति। अर्थात देखो, क्षिप्रम यानी शीघ्रता से, अक्रियमानस्य आदान प्रदानस्य कर्तव्यम, आदान प्रदान यानी देन लेन का कार्य है उसको, और कर्तव्यम च और कार्य को, कर्म को, च क्रियमाणम शीघ्र कर लेना चाहिए। यानी जो देन लेन का कार्य है वो, और जो भी आपका कर्म है यानी कार्य है उसको क्षिप्रम यानी शीघ्र कर लेना चाहिए। उसको क्या कर लेना चाहिए? शीघ्र कर लेना चाहिए। कर्मण है तद्रसम काला पीबती, और जो ऐसा कार्य नहीं करते हैं, अर्थात अपना कार्य समय पे नहीं करते हैं, लेन देन का काम समय पर नहीं करते हैं, अपने कर्म को, अपने कार्य को समय पर नहीं करते हैं, उसके तदरसम काला पीबती, उसके रस को, उसके जीवन को काल यानी समय पीबती पीता है, अर्थात वो समय निकल जाता है और वो अंत में पछताता है। इसलिए हमें आदान प्रदान का और जो कर्म है अपना कार्य उसको शीघ्रता से कर लेना चाहिए, अन्यथा जो हमारा रस है अर्थात हमारा जो कर्म है उसको काल यानी समय ही पूर्ण कर देता है, उसको पी जाता है। तो बेटे देखो नीचे श्लोकान अन्वय है, ये देखो श्लोकान अन्वय है, ये पहला श्लोक है, ये दूसरा श्लोक है।
इसके बाद में तीसरा और चौथा, ठीक है, ये श्लोकों के अन्वय है। ये श्लोकों के अन्वय आपको लिख करके इसके बाद में इनका अर्थ लिखना है। ऊपर श्लोक लिखना है, उसके बाद में अन्वय लिखना है और फिर आपको उसमें से उसका हिंदी सरलार्थ करना है। ठीक है बेटे, अब देखो आप हिंदी सरलार्थ देखते हैं हम। धेनो गोह गाय, मंदस्वरेण धीमी आवाज में, मनोहर मनमोहक, विरम रुको, जिह्वालोलुपताम जीभ का लालच, अक्षम असहाय, धर्म यात्राम धार्मिक यात्रा, सेटकम एक लीटर, प्रत्यागता लौट आई, शास्त्रीयम हैरानी से, दुग्ध दोहनम दुग्ध दोहना दूध को प्राप्त करना, निरतौ दोनों जुटे हुए, भंगुरम टूटकर समाप्त होने वाला, विक्रिय बेचकर, रिक्ता खाली, रक्तरंजितम खून से सना अर्थात खून से सना हुआ, अन्योन्यम आपस में, अनुमतिम आज्ञा या अनुमति, शुष्कम सूखा, ध्रुवम निश्चित रूप से, कल्याण कंक्षिणा कल्याण चाहने वाले के द्वारा, विषदति दुखी होता है, जवनिका पर्दा, क्षिप्रम शीघ्रता से। अब ये आपका जो गोदोहनम नाम का पाठ था वो पूर्ण हो चुका है। इस पाठ के तृतीय पाठ आपका, और इस पाठ का हिंदी सरलार्थ और कठिन शब्द आपको लिखने हैं, याद करने हैं और समझने हैं। बेटे देखो आपका टेस्ट ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है, तो एक दो चैप्टर और जाएंगे अपने सत्रह तारीख से, शायद अपना तीन तारीख से, तीन या इसके लगभग अपना टेस्ट है। तो आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ना, समझना और इसका हिंदी अर्थ करना। कल हम इसके प्रश्नोत्तर देखेंगे, आज आपको यहीं तक करना है। धन्यवाद बच्चों।